नमस्कार। आज हम सभी एक ऐसे क्षण का हिस्सा बन रहे हैं जो हमारे देश के भविष्य निर्माण की नींव डाल रहा है। एक ऐसा क्षण है जिसमें नए युग के निर्माण के बीज पड़े हैं। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 21वीं सदी के भारत को नई दिशा देने वाली है। ये ऐसे स्कूल, ऐसे शिक्षकों की जरूरत है जो बच्चों को fun learning, playful learning, activity based learning और डिस्कवरी बेस्ड लर्निंग का एनवायरनमेंट दें। मैं जानता हूं कि आप सोच रहे होंगे कि कोरोना के इस टाइम में ये सब कैसे होगा। ये बात सोच से ज्यादा अप्रोच की है। और वैसे भी कोरोना से बने हालात हमेशा ऐसे ही तो नहीं रहने वाले हैं। बच्चे जैसे जैसे क्लास में आगे बढ़ें, उनमें ज्यादा सीखने की भावना का विकास हो, बच्चों का मन, उनका मस्तिष्क वैज्ञानिक और तार्किक तरीके से सोचना शुरू करे, उनमें मैथमेटिकल थिंकिंग और साइंटिफिक टेम्परामेंट विकसित हो, ये बहुत आवश्यक है। और मैथमेटिकल थिंकिंग का मतलब केवल यही नहीं है कि बच्चे मैथमेटिक्स के प्रॉब्लम ही सॉल्व करें, बल्कि ये सोचने का एक तरीका है। ये तरीके हमें उन्हें सिखाना है। ये हर विषय को, जीवन के पहलू को मैथमेटिकल और लॉजिकल रूप में समझने का दृष्टिकोण है, ताकि मस्तिष्क अलग-अलग पर्सपेक्टिव में एनालिसिस करें। ये दृष्टिकोण मन और मस्तिष्क का ये विकास बहुत जरूरी है और इसलिए ही राष्ट्रीय शिक्षा नीति में इसके तौर तरीकों पर बहुत ज्यादा ध्यान दिया गया है। एक मिनट में 30 से 35 शब्द तक आसानी से पढ़ पाए। बेसिक गणित जैसे काउंटिंग, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन, ये सब भी बच्चे आसानी से समझ सकेंगे। साथियों, भविष्य की दुनिया हमारी आज की दुनिया से काफी अलग होने वाली है। हम इसकी जरूरतों को अभी से देख सकते हैं, सेंस कर सकते हैं। ऐसे में हमें अपने students को 21st century की skills के साथ आगे बढ़ाना है। ये 21st century की skills क्या होगी? ये होगी critical thinking, creativity, collaboration, curiosity और कोडिंग सीखें, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को समझे, internet of things, cloud computing, data science और रोबोटिक्स, इससे जुड़े सारी बातों को भी उसके परिचय में उसको लाना होगा, हमें इसको देखना होगा। भारत के उज्जवल भविष्य के लिए इसको एक मिशन के रूप में लेगा, मन लगा करके करेगा। देश का एक एक बालक आपकी शिक्षा को ग्रहण करने के लिए तैयार होता है। बार आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं, आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं और हमेशा हमेशा मैं टीचर को नमन करता हूं। आज वर्चुअल माध्यम से भी आपको नमन करते हुए मैं मेरी वाणी को विराम देता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद।